आज मैंने बनाया है नवरात्रि स्पेशल फ्रूट कस्टर्ड, जो नवरात्रि में आप ज़रूर बनाएँ। हेल्दी के साथ साथ मतलब ये हैवी भी हो जाता है, जैसे जैसे लगता है कि दो से चार घंटे आराम से मिल जाता है हमें और हेल्दी भी है काफ़ी। Hello everyone, welcome to my channel healthy home restro. तो ये रेसिपी ऐसी है कि आप नवरात्रि में क्या इसको आप हमेशा भी बना सकते हैं। जैसे कोई भी गेस्ट आए और फटाफट से पाँच से दस मिनट में क्विक रेसिपी है, बन के तैयार हो जाता है। बस इसके लिए छोटा सा हमें थोड़ा सा तैयारी करना होता है। तो चलिए फिर आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इसकी तैयारी में मैंने क्या किया है, आधे घंटे पहले दही लिया हुआ है एक पैकेट, और इसको किसी जैसे कि कोई भी गहरा बर्तन हो उसमें मैंने एक बड़ा सा छन्नी लिया है और उसमें दही को डाल दिया है। बस हमें इसका क्या करना है कि बहुत ज़्यादा टाइट नहीं रखना है दही को, थोड़ा इसका पानी हमें निकालना है। तो आधे घंटे के लिए अगर आप ऐसे करके फ्रिज में रख देंगे तो पानी भी निकल जाएगा और दही जो है ठंडी भी हो जाएगी, तो हम तुरंत बना के खा सकते हैं। तो हमें एक तरह से दो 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 हेल्प मिलेगा। अब पानी हटा के किसी भी बाउल में इसको दही को हम निकाल लेंगे उसमें, और दही जो है मतलब फ्रेश होनी चाहिए, जैसे खट्टी ना हो, क्योंकि ये तुरंत बना के हमें खानी है तो कस्टर्ड के लिए फिर खट्टा रहेगा तो अच्छा नहीं लगेगा। अब दही को साइड में रखेंगे और केसर ले लेंगे। तो मैंने केसर को भिगोया है, थोड़ा सा गुनगुना पानी इसमें चाहिए होगा, क्योंकि केसर को ठंडे पानी में डालेंगे तो कलर अपना नहीं छोड़ेगा। और देखिए कितना बढ़िया कलर हो गया है। चम्मच से मिला देंगे अच्छे से ताकि पूरा कलर और फ्लेवर हमारा आ जाएगा। अब केसर वाला पानी जो है वही दही में डाल देंगे। अब इसके बाद से चम्मच से तो नहीं हो पाएगा बढ़िया से, ये अच्छी तरह से फेंटा नहीं जा, जाएगा, तो मैंने चम्मच को हटा दिया है। और फेंटने के लिए अब जो भी चीज़ आपके पास हो उससे आराम से इससे फेंटें धीरे धीरे, जैसे कि दो से तीन मिनट हमें इसको फेंटना है लगातार। मतलब दही जो है दानेदार होती है तो वो वाला हमें नहीं चाहिए, यहाँ पे जो क्रीमी टेक्सचर होता है एकदम वैसा वाला चाहिए। तो बीच में फेंटते समय देखिए चम्मच से एक बार चेक कर लेंगे कि क्रीमी क्रीमी हो गया है कि नहीं। और कलर जो है केसर की वजह से बहुत अच्छा आ जाता है, और केसर व्रत में खाया जाता है, ऐसा नहीं है कि व्रत में नहीं लिया जा सकता है। इसको अच्छे से फेंटेंगे, दो से तीन मिनट लगाएंगे। बस जो हमारी तैयारी है इसमें बस यही देना है कि दो से तीन मिनट लगातार हमें इसको फेंटना है हल्के हाथों से। तो दही जो है जैसे ही स्मूथ हो जाए, पूरा इसका क्रीमी टेक्सचर हो जाए, इसको साइड में रखेंगे। और अब क्या करते हैं, तैयारी कर लेते हैं। तो नवरात्रि में माता रानी को भोग लगाने के लिए सबके घर में फ्रूट्स होते ही हैं, तो जो भी फ्रूट्स घर में हो वो आप ले सकते हैं। जैसे एप्पल हो गया, बनाना हो गया, या अनार हो गया, मतलब जो भी आप खाना चाहें, जो भी घर में अवेलेबल हो वो हम ले सकते हैं। तो उसको अच्छे से बारीक करके काट के रख देंगे। तो मतलब एक तरह से ये बहुत हेल्दी भी है। तो सारे फ्रूट्स को पहले कट करके रख देंगे और इसके साथ ही हमें ड्राई फ्रूट्स भी कट करने हैं। तो ड्राई फ्रूट्स जो घर में होते ही हैं तो वो सारे ड्राई फ्रूट्स भी हम कट करके रख लेंगे। और ये सब मतलब पाँच से दस मिनट में बन जाता है और जब बन के आता है तो बहुत अच्छा भी लगता है, क्योंकि दही जो हमारी ठंडी होती है और अगर एक एक बाउल खा लिया तो पूरे मतलब दो तीन घंटे की छुट्टी हो जाती है। तो व्रत में इससे बढ़िया, इससे जल्दी हेल्दी क्या मिल सकता है। तो सारा तैयारी ये सब करने के बाद से ड्राई फ्रूट्स काट लिया और जो भी फ्रूट्स घर में हो वो काट लेंगे। और उसके बाद से क्या करेंगे, एक से दो इलायची हम फ्लेवर बढ़ाने के लिए उसको अच्छे से पाउडर बना देंगे, वो भी रख लेंगे। तो सब सबसे पहले क्या करते हैं, सारे फ्रूट्स को कट कर लेते हैं। ड्राई फ्रूट्स को कट करके रख लिया है मैंने। अब फिर से दही का जो हमारा बैटर बना हुआ है उसको एक बार चम्मच से हिलाएंगे तो देखिए कितना बढ़िया टेक्सचर आ गया है। तो यही वाला चाहिए हमें, क्रीमी क्रीमी एकदम दही हो गया है अपना। अब इसी में जो हमने काट के रखे हुए हैं फ्रूट्स हमारे पास जो हैं वो डाल देंगे, जो भी आप खाना चाहें। ये डालने के बाद से चला देंगे और इसी में ड्राई फ्रूट्स भी डाल देंगे। जितने हमने फ्रूट्स काटे हुए हैं वो भी डाल देंगे, ड्राई फ्रूट्स कट करके रखा हुआ वो भी डाल देंगे। अब मिठास के लिए इसमें क्या करेंगे, मिश्री मैंने डाला हुआ है, जो धागे वाली मिश्री आती है उसका पाउडर बना के। अगर आप चाहें तो यहाँ पे चीनी पीस के भी डाल सकते हैं, लेकिन चीनी को खड़ा नहीं डालें। और ये अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे तो देखिए कितना मज़ेदार सा कस्टर्ड तैयार हो गया है बनके। और अब इसे सर्व कर लेते हैं। बहुत ही बढ़िया लगता है और पाँच से दस मिनट में बन भी जाता है। तो आज का कस्टर्ड की रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे नवरात्रि में ज़रूर बनाइए। नवरात्रि में क्या, इसे आप कभी भी बना के ले सकते हैं। और वीडियो को फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर ज़रूर करिए, चैनल को मेरे सब्सक्राइब करिए। मज़ेदार सा कस्टर्ड तो बन के तैयार हो गया है। थोड़ा सा इस पर मैंने ऊपर से गार्निशिंग कर दिया ड्राई फ्रूट्स से, तो मुझसे वेट नहीं हो रहा है। सबसे पहले मैंने टेस्ट कर लिया है। तो मिलते हैं मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ आगे। बाय।